Rose water किसी magic water से कम नहीं होता। वैसे तो हर किसी की स्किन टाइप अलग होती है, स्किन केयर प्रोडक्ट की प्रेफरेंस अलग होती है, बट जब बात rose water की आती है ना, वो एक यूनिवर्सल प्रोडक्ट है। मुझे लगता है ऐसे कम ही लोग होंगे जो कहेंगे मुझे rose water सूट नहीं करता। उसका रीज़न ये है, rose water बहुत ही माइल्ड होता है, बहुत ही जेंटल होता है और लोग उसको बहुत ज़्यादा पसंद करते हैं नॉर्मल फेस क्लेंजिंग के लिए। आपको ऑलमोस्ट हर दूसरे घर में rose water तो ज़रूर मिल ही जाएगा। अब देखो, मैं पर्सनली अगर बात करूं, मैं ये नहीं कह रहा कि आप पचास रुपए का rose water खरीदो, सौ डेढ़ सौ रुपए में बहुत ही बढ़िया rose water आ जाता है, because वो बिल्कुल प्योर होते हैं। अगर rose water बिल्कुल प्योर होना तो वो ज़्यादा फायदा देगा आपकी स्किन को, चाहे आपकी स्किन टाइप कोई भी हो, ऑयली हो, ड्राई हो या हो नॉर्मल। अगर मैं rose water की कुछ खूबियों की बात करूं, rose water एक नेचुरल toner और नेचुरल क्लेंजर होता है और आपकी स्किन का पीएच बैलेंस हेल्दी रखता है, जिसका मतलब ये है जब जब आप फेस वॉश करते हो आपके फेस से एक्सेस ऑयल के साथ साथ नेचुरल ऑयल भी खिंच जाता है और आपकी स्किन का पीएच बैलेंस थोड़ा हिल सा जाता है। तो एक toner मेक श्योर करता है या फिर कहीं एक rose water make sure करता है कि आपका स्किन का पीएच बैलेंस हेल्दी रहे। सिर्फ ये नहीं, आपकी स्किन को सूद करने का काम करता है, मॉइस्चराइज करता है और बढ़िया वाला ग्लो देता है। अब सबसे आसान तरीका तो ये होता है rose water को यूज़ करने का कि आपने कॉटन पैड लिया, उस पर थोड़ा सा rose water लगाया और पूरे फेस को प्रॉपरली क्लीन कर दिया। अब ये बहुत ही इफेक्टिव तरीका है, प्रॉपरली क्लेंजिंग हो जाती है और फेस एकदम स्मूथ हो जाता है। बट मैं आज आपको कुछ अमेजिंग हैक्स बताने वाला हूं कि कैसे आप उसी rose water का और ज़्यादा फायदा ले सकते हैं। हम बहुत आसान तरीके बताएंगे, कोई एक्स्ट्रा मेहनत नहीं, कुछ नहीं, बट उसी rose water का आपको फायदा मिलेगा थोड़ा ज़्यादा। अगर मैं अपने कुछ पर्सनल फेवरेट रोज वाटर्स की बात करूं जो मुझे लगता है बिल्कुल ही प्योर होता है, तो एक Khadi Essential का बहुत ही बढ़िया होता है, स्प्रे फॉर्म में आता है। और दूसरा अफोर्डेबल ऑप्शन है Love Earth का, ये भी बहुत ही बढ़िया, करंटली मैं ये वाला यूज़ कर रहा हूँ, बहुत ही अफोर्डेबल रहता है और स्प्रे फॉर्म में आता है। यूजेज के तरीके तो मैं आपको बताने ही वाला हूँ, बट अगर आप ये खरीदने का प्लान करें, नीचे जाओ, हमारे नंबर है, आप डायरेक्टली हमसे ऑर्डर कर सकते हो, प्राइस वगैरह भी आपको वहीं मिल जाएगा। पर अभी के लिए हम अपनी वीडियो को शुरू करते हैं और आपको बताते हैं three amazing hacks to follow with rose water. Video की शुरुआत करते हैं हैक नंबर वन के साथ, DIY skin toner. मैंने अभी अभी आपको वीडियो के शुरुआत में बताया कि rose water एक नेचुरल toner होता है जो हर स्किन के लिए परफेक्ट रहता है, बट फिर भी लोग बाहर जाके toner क्यों खरीदते हैं? Because सबकी स्किन कंसर्न अलग होती है। किसी को एक्ने की दिक्कत है, किसी को रिंकल्स की दिक्कत है, किसी को ग्लो चाहिए। तो हम हर नीड के अकॉर्डिंग एक toner रेडी करवाएंगे आपके लिए विद rose water. सबसे पहले हम शुरू करते हैं जिनके फेस पे एक्ने है, पिंपल्स है या कोई भी स्पॉट रह गया, उनके लिए हम पहले एक toner रेडी करवाते हैं। सबसे पहले आपको चाहिए क्या क्या होगा मैं वो बता देता हूँ। Rose water तो हमें चाहिए ही, साथ में हमें चाहिए एसेंशियल ऑयल टी ट्री का। Teatree essential oil बहुत ही बढ़िया होता है, एंटीसेप्टिक होता है और एक्ने के निशान प्रॉपरली हटा देता है। यूज़ कैसे करना है पहले वो बताता हूँ। आपको चाहिए होगा एक चम्मच rose water, उसमें डालना है तीन drops of tea tree oil, properly बढ़िया ढंग से मिक्स कर लो। अब एक कॉटन पैड लो, अपना डिप करो और प्रॉपरली फेस पे अप्लाई करना शुरू कर दो। ये आपने फॉलो करना है जब जब आप फेस वॉश करते हो, आपका कोई भी एक्ने का निशान हो, कोई भी स्पॉट हो गया, वो प्रॉपरली क्लियर हो जाएगा। सपोज आपके फेस पे रिंकल्स है, फाइन लाइंस है और स्किन पे हाइड्रेशन चाहिए, तब आपको लेना पड़ेगा लैवेंडर ऑयल। ये तीनों काम बहुत बढ़िया ढंग से करता है लैवेंडर ऑयल। प्रोसीजर बिल्कुल सेम है, एक चम्मच पानी, तीन drops lavender oil, properly mix करो, कॉटन पैड डिप करो, प्रॉपरली डैप डैप कर लो फेस वॉश करने के बाद।
अगर आपको चाहिए फेस पे ज़बरदस्त वाला ग्लो, एक ग्लो toner चाह रहे हो, तब आपको लेना पड़ेगा Orange Essential Oil. उसके अंदर होता है लोडेड विद विटामिन सी, जो आपके फेस पे ज़बरदस्त वाला ग्लो देता है और साथ साथ ये काम करता है डार्क स्पॉट्स पे भी और पिगमेंटेशन पे भी। प्रोसीजर बिल्कुल सेम है, जैसे आपने टी ट्री यूज़ किया है, Lavender यूज़ किया है, बिल्कुल वैसे ही आपने यूज़ करना है orange essential oil. And finally fourth toner जो हम आपके लिए रेडी करवाने वाले हैं वो है, अगर आपके फेस पे सनबर्न हो गई है या रेडनेस हो गई है, बहुत ही इरिटेटेड स्किन रहती है, तो आपको लेना पड़ेगा यूकोलिप्टस ऑयल या फिर कहें नीलगिरी का तेल। प्रोसीजर बिल्कुल सेम है, एक चम्मच Rose Water, उसमें डालना है तीन drops of eucalyptus oil, properly mix करो और पूरे फेस पे लगा लो। जितनी भी इरिटेटेड स्किन है ना, जहां पे इचिंग वगैरह हो रही है, रेडनेस हो रही है, सनबर्न हो रही है, सनबर्न बहुत ज़्यादा परेशान करता है और बहुत ही ज़्यादा बुरा लगता है, ये उसको प्रॉपरली हटाने का काम करेगा। तो मार्केट जाके कोई toner खरीदने की जरूरत नहीं, घर पे ही तैयार करो अपना natural toner with goodness of rose water and essential oil. Hack number two, under eye puffiness. अब पफीनेस बहुत ही ज़्यादा कॉमन हो चुकी है आजकल, लोगों की नींद पूरी हो नहीं पा रही है, तो आंखों के नीचे हमेशा ही स्वेलिंग रहती है और वो बहुत ही ज़्यादा परेशान करती है। पहले मैं ये बताता हूँ ये अंडर आई पफीनेस और स्वेलिंग आखिर हो क्यों जाती है। जो हमारी अंडर आई एरिया है ना, उसकी स्किन बहुत ही ज़्यादा पतली होती है और वहाँ थोड़ा सा भी फ्लूइड्स इकट्ठा होता है तो वो नजर आना शुरू हो जाता है, जबकि बाकी स्किन पे वो जल्दी नजर नहीं आता। और रही बात डार्क सर्कल की, हल्की सी पिगमेंटेशन हुई और वो नजर आना स्टार्ट हो जाती है। अब देखो प्रॉब्लम तो है, बट उसका सोल्यूशन हमें ढूंढना है with rose water. Rose water जो होता है ना, वो बहुत हाइड्रेटिंग इन नेचर होता है और स्किन को सूद और रिलैक्स करने का काम करता है। अब देखो अंडर आई पफीनेस के लिए दो तरीके हैं, एक तो मैं आसान सा तरीका बताता हूँ, फिर बताऊंगा बहुत ही इफेक्टिव तरीका। सबसे पहले क्या करो, Rose Water लो स्प्रे वाला, उसको फ्रिज में रख दो, एक डेढ़ घंटा रहने दो, जैसे वो ठंडा हो जाए कॉटन पैड पे स्प्रे करो और अपनी आंखों पे रख लो। प्रॉपरली आपकी पफीनेस पे वर्क करेगा और डार्क सर्कल्स को भी मिनिमाइज करेगा। दूसरा तरीका है, आपने करना क्या है, थोड़ा सा Rose Water लेना है, लेना है फिर आइस ट्रे, आइस ट्रे में Rose Water को प्रॉपरली फिल कर लो और उसको कर दो फ्रिजर में रख दो, आपकी आइस क्यूब्स रेडी हो जाएंगी। अब अगर आप डायरेक्टली आइस क्यूब को यूज़ करो तो बहुत ही केयरफुली यूज़ करना है, because उसकी जो नोक होती है ना या पॉइंट्स होते हैं वो बहुत ज़्यादा नुकसान दे सकते हैं स्किन को, तो आपने बहुत ही जेंटली यूज़ करनी है अगर डायरेक्टली यूज़ करो। नहीं तो दूसरा तरीका ये, एक पतला सा कपड़ा लो, जैसे चुन्नी वाला कपड़ा होता है, उसमें दो आइस क्यूब्स को रखो और प्रॉपरली अपने फेस पे रब करना स्टार्ट कर दो। स्पेशली ध्यान दो अपने अंडर आई एरिया पे, यहाँ पे प्रॉपरली अपना आइस क्यूब्स को रखो, एक आइस क्यूब यहाँ पर और एक दूसरी आइस पे। आपकी पफीनेस ऐसे गायब होंगी जैसी कभी थी ही नहीं। एंड विद रेगुलर यूज आपके क्या कहते हैं डार्क सर्कल्स भी प्रॉपरली गायब हो जाएंगे। और सिर्फ यही नहीं, आपके ओपन पोर्स को भी टाइटन अप करने का काम करेगी। पर एक चीज मैं दोबारा बोल रहा हूँ, अगर डायरेक्टली यूज कर रहे हो आइस क्यूब्स को तो बहुत ही जेंटली यूज करना, वरना आपकी स्किन को नुकसान कर बैठोगे। और रही बात की कितना ऑफन आपने यूज करना है, आप अगर इस रेमेडी को चाहो तो डेली भी यूज कर सकते हो, पर ऑल्टरनेट डे रहता है बिल्कुल ही perfect. Finally hack number three, glow tonic. हम आपके Rose Water को बनाने वाले हैं ग्लो टॉनिक। ये मेरी पर्सनल फेवरेट रेमेडी और मैं इसको ऑलमोस्ट कह लो डेली ही फॉलो करता हूँ।
आपकी अगर कोई भी फेवरेट मसाज क्रीम है या मसाज जेल है, आपने उसको लेना है, अपने फेस को आपने वेट करना है Rose Water से। पहले अपने फेस पे प्रॉपरली Rose Water को स्प्रे कर लो, फिर थोड़ी सी मसाज क्रीम लो या लो मसाज जेल, प्रॉपरली अपने फेस पे अप्लाई कर लो। उससे सर्कुलर मोशन में मसाज करना स्टार्ट कर लो। अच्छी क्वांटिटी में लेना, कोई कंजूसी करने की जरूरत नहीं है। एलोवेरा जेल कोई महंगी नहीं होती। प्रॉपरली मसाज करो, एक्स्ट्रा फोकस करो फोरहेड पे, नोज पे या जहां जहां आपको बढ़िया वाला ग्लो चाहिए। इन पॉइंट्स को मत भूलना बिकॉज यहाँ रिंकल्स हो जाते हैं हमारे। प्रॉपरली इसे मसाज करते रहो एक से दो मिनट के लिए, फिर इसको तीन मिनट के लिए लीव ऑन कर दो। फिर अगेन आपको Rose Water की जरूरत पड़ेगी, प्रॉपरली अपने फेस पे स्प्रे कर लो और आपने इसको वॉश करना है Rose Water की हेल्प से मसाज कर कर। जो एंड में बच जाए उसको वॉश कर दो पानी से। जो ग्लो आने वाला है ना, आप सच में थैंक यू बोलते नहीं थकोगे। ये एक्चुअल ग्लो टॉनिक का काम करेगा Rose Water. पानी वो इफेक्ट नहीं दे पाता जो Rose Water देता है। अब ये वाली रेमेडी आप दो चीज़ों के साथ और फॉलो कर सकते हो। सपोज आप स्क्रबिंग कर रहे हो तो स्क्रबिंग से पहले अपने फेस को वेट करो Rose Water से और हटाओ भी Rose Water से। और अगर आप एक फेस मास्क लगा रहे हो तो मुंह आपका पहले ड्राई होना चाहिए, प्रॉपरली फेस मास्क को लगाओ, जैसे वो सूख जाए उसको वाइप ऑफ करना है आपने Rose Water से। Rose Water हाथ में स्प्रे करो और मसाज करके उस मास्क को वॉश ऑफ कर दो। इतना नेक्स्ट लेवल ग्लो आएगा ना, एक स्टेप में ऐसा लगेगा जैसे फेशियल वाला ग्लो आ गया। पानी और Rose Water में बहुत ज़्यादा डिफरेंस होता है और ग्लो में भी बहुत ज़्यादा फर्क आएगा जब आप Rose Water यूज़ करोगे। आज ही फॉलो करो एक कमाल के हैक्स विद Rose Water पर उससे पहले अभी के अभी जाओ नीचे और हमारे चैनल को कर लो सब्सक्राइब। ये छोटा सा एफर्ट तो आपकी तरफ से बनता है, ये कोई चार्ज तो हम ले नहीं रहे, सिर्फ आपके लिए यूजफुल वीडियोस लेकर आ रहे हैं। चार्ज जरूर लेंगे बट प्रोडक्ट्स का। कोई भी Rose Water खरीदना है दोनों से जल्दी से जाओ नीचे और हमारे नंबर्स पे कांटेक्ट करो और बेस्ट वाला Rose Water खरीदो अपने लिए। हम ऑल इंडिया फ्री डिलीवरी करते हैं, डिलीवरी का कोई एक्स्ट्रा चार्ज नहीं है, बस आपका ऑर्डर होना चाहिए मिनिमम फाइव हंड्रेड रुपीज़ का। वीडियो पसंद आई हो लाइक जरूर करो, अपने उन फ्रेंड्स के साथ शेयर करो जिनके लिए Rose Water घर पे रखा हुआ तो है पर वो यूज ही नहीं करते। क्या पता हमारी वीडियो देखने के बाद उनको भी लगे भाई Rose Water तो बहुत ही बढ़िया है और आज का यूज़ करना स्टार्ट कर दे। तब तक हम मिलेंगे बहुत जल्दी आपसे अगली वीडियो में। Until next time, this is your host Rohit Sachdeva, good bye.